नमस्ते दोस्तों, ये वीडियो में आपको बताऊंगा एक best moving average trading strategy के बारे में और वीडियो के एंड में मैं आपको एक स्पेशल ट्रिक बताऊंगा जो SECRET Trick का इस्तेमाल करके आप बहुत ही प्रॉपरली ट्रेडिंग कर सकते हो। तो सबसे पहले ये वीडियो में आपको बताऊंगा कि मार्केट के जनरल टाइप्स कौन से होते हैं। एक बार आपको मार्केट के टाइप समझ में आ गए तो आप प्रॉपरली डिसीजन ले सकते हो कि कौन से टाइप के मार्केट में क्या वर्क होगा। फिर मैं आपको मूविंग एवरेजेस के टाइप बताऊंगा। मूविंग एवरेजेस के जो टाइप है उसमें से बेस्ट टाइप कौन सा है ये आप डिसीजन ले सकते हो। फिर एक बार आपको पता चल गया कि BEST Moving Average कौन सा है तो फिर आप क्या कर सकते हो, उसका सब कॉम्बिनेशन कर सकते हो। और वीडियो के एंड में मैं आपको एक स्पेशल ट्रिक बताऊंगा। जब आपको ये स्पेशल ट्रिक के बारे में पता चलेगा तब जाके आप वो मूविंग एवरेज वाले ट्रेडिंग स्ट्रेटजी का प्रॉपरली यूज़ कर पाओगे और एक प्रोफेशनल ट्रेडर बन पाओगे। तो सबसे पहले अभी जान लेते हैं कि कौन से कौन से टाइप के मार्केट होते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता रहेगा कि मार्केट में कभी भी एक फेज कंटिन्यू नहीं रहता, मार्केट में फेजेस हमेशा चेंज होते रहते हैं। तो हमें बस सबसे पहले ये फेज कौन सा है ये जानना पड़ेगा, क्योंकि जब तक आप मार्केट कंडीशन के बारे में जान नहीं पाते, मार्केट में कौन सा फेज चल रहा है ये आप समझ नहीं पाते, तब तक आप प्रॉपरली ट्रेड नहीं कर पाते। तो दो टाइप के फेजेस होते हैं। पहला जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं रैली, जिसमें वन साइडेड मूवमेंट मिलता है, और दूसरा जो होता है उसको बोलते हैं रिट्रेसमेंट। रिट्रेसमेंट जो आता है वो रैली के बाद आता है। इसको मैं अभी आपको थ्योरेटिकली बताऊंगा, फिर आपको वो क्लियर कट आइडिया आ जाएगा। जब भी मार्केट नीचे जाता है तो थोड़ा नीचे जाने के बाद थोड़ा सा ऊपर चला जाता है और फिर नीचे चला जाता है। उसी तरीके से जब मार्केट ऊपर जाता है, थोड़ा ऊपर जाने के बाद थोड़ा सा मार्केट नीचे आता है और फिर दोबारा मार्केट ऊपर चला जाता है। तो जनरली यहाँ पे ये जो वन साइडेड मूवमेंट है इसको बोलते हैं रैली। और उसके बाद यहाँ पे ये जो रिट्रेसमेंट आया है, ये रिट्रेसमेंट को टेक्निकल लैंग्वेज में बोलते हैं करेक्शन, लेकिन इसको ब्रॉडली हम लोग क्लासीफाई करेंगे एज ए रिट्रेसमेंट। उसी तरीके से अपसाइड का जब मोमेंटम आता है तो अपसाइड के मोमेंटम में जो वन साइडेड मूवमेंट होता है that is a rally, और उसके बाद रैली के बाद जब आता है तो उसको बोलते हैं रिट्रेसमेंट। ये रिट्रेसमेंट को हम लोग टेक्निकल लैंग्वेज में करेक्शन भी बोलते हैं। तो आपको क्या करना है दोस्तों, ये जो वन साइडेड मोमेंटम वाला फेज है, ये वन साइडेड मोमेंटम वाले फेज को ही कैच करना है। अगर आप ये वन साइडेड वाले मोमेंटम को कैच करते हो तभी जाके आपका बढ़िया profit मिलेगा। और आपको ये जो रिट्रेसमेंट का फेज है, ये रिट्रेसमेंट के फेज को अवॉइड करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे आपके स्टॉप लॉस ट्रिगर होने की ज़्यादा पॉसिबिलिटी रहती है। तो ये रिट्रेसमेंट के फेज़ को किस तरीके से आप अवॉइड कर सकते हो और किस तरीके से ये रैली को आप कैच कर सकते हो, इसके बारे में हम लोग जान लेंगे। तो ये हो गए मार्केट के जनरल टाइप्स। फिर उसके बाद अभी हम लोग क्या करने वाले हैं, आज जो हम लोग ट्रेडिंग स्ट्रेटजी के बारे में यूज़ करने वाले हैं उसका नाम है मूविंग एवरेजेस। ये मूविंग एवरेजेस क्या है दोस्तों, इसके नाम में ही आपको पता चलता है कि ये एक टाइप का एवरेज है। एवरेज का मतलब ये होता है कि हम लोग एक पर्टिकुलर पीरियड लेते हैं और ये पीरियड का एक एवरेज निकालते हैं प्राइस का।
तो एवरेजेस में दोस्तों तीन टाइप के एवरेजेस रहते हैं। सबसे पहला जो टाइप रहता है उसको बोलते हैं सिंपल मूविंग एवरेज, फिर उसके बाद दूसरा जो टाइप रहता है उसको बोलते हैं एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, और तीसरा जो टाइप रहता है उसको बोलते हैं वेटेड मूविंग एवरेज। अभी इनके कैलकुलेशन का जो तरीका है वो कैलकुलेशन का तरीका डिफरेंट है, लेकिन हम लोग कैलकुलेशन के तरीके में नहीं जाएंगे। हम लोग सिंपली क्या करेंगे, जो मूविंग एवरेज को यूज़ करने वाले हैं उसके बारे में जान लेंगे। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग एक एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का ही इस्तेमाल करेंगे अपने ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी में। अभी एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज में भी बहुत सारे मूविंग एवरेजेस रहते हैं, लेकिन हम लोग सभी मूविंग एवरेजेस को नहीं देखेंगे। हम लोग उसमें से सिर्फ तीन मूविंग एवरेजेस को फॉलो करेंगे। सबसे पहला जो रहेगा वो फाइव पीरियड का मूविंग एवरेज रहेगा, फिर उसके बाद थर्टीन पीरियड का मूविंग एवरेज रहेगा और फिर उसके बाद इक्कीस पीरियड का मूविंग एवरेज रहेगा। अभी ये तीन ही मैंने के चूज़ किए हुए हैं क्योंकि ये तीनों फिबोनाची नंबर है। जिनको फिबोनाची नंबर के बारे में पता नहीं रहेगा उनको कोई जानने की ज़रूरत नहीं है इमीडिएट बेसिस पे। जस्ट अभी इसका इम्प्लीमेंटेशन सीख लीजिए और इम्प्लीमेंटेशन के बाद क्रॉस चेक करके देखिए तो आपको पता चलेगा ये तीनों का कॉम्बिनेशन हम लोग बहुत बढ़िया तरीके से कर सकते हैं। अभी ये तीन क्यों किए हुए हैं, क्योंकि जब आप मार्केट का जनरल ओवरऑल ट्रेंड देखोगे दोस्तों तो आपको पता चलेगा कि ट्रेंड में भी टाइप होते हैं। पहला जो होता है उसको बोलते हैं शॉर्टर टर्म ट्रेंड, फिर उसके बाद दूसरा जो होता है उसको बोलते हैं मीडियम टर्म ट्रेंड, और तीसरा जो होता है उसको बोलते हैं लॉन्गर टर्म ट्रेंड। तो अगर हम लोग ये तीन कॉम्बिनेशन यूज़ करते हो तो ये फाइव पीरियड वाला जो ईएमए है वो आपको शॉर्टर टर्म ट्रेंड बताता है, मीडियम टर्म तेरह थर्टीन ई एम ए जो है वो मीडियम टर्म ट्रेंड बताता है और ट्वेंटी वन ई एम ए आपको लॉन्ग टर्म ट्रेंड बताता है। तो ये तीनों का अगर आप कॉम्बिनेशन करते हैं तो ये तीनों के कॉम्बिनेशन की वजह से क्या हो जाता है, आपके जो विप्सो सिग्नल है वो विप्सो सिग्नल आपके अवॉइड हो जाते हैं और आप एक रैली को कम्प्लीटली कैच कर पाते हो। इसका जो ट्रिक है, स्पेशल ट्रिक मैं आपको एंड में बताऊंगा। जब आप ये ट्रिक आपको समझ में आ जाएगा तब आप इजीली वो रैली को कैच कर पाओगे। तो अभी ये, ये हो गया थियरी। अभी एक प्रैक्टिकली डायरेक्टली चार्ट के ऊपर देखते हैं कि किस तरीके से हमें काम करना है। तो अभी यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे मैंने जो कॉम्बिनेशन आपको बताया था वही कॉम्बिनेशन चार्ट के ऊपर लगाया हुआ है। ये कॉम्बिनेशन आप कौन से भी नॉर्मल चार्टिंग प्लेटफॉर्म में इजीली लगा सकते हो। तो आपको तीन एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस लगाने हैं। पहला जो रहेगा वो आपका फाइव पीरियड का रहेगा, फिर थर्टीन पीरियड का रहेगा और फिर ट्वेंटी ट्वेंटी वन पीरियड का रहेगा। इसमें आप टाइम फ्रेम कौन सा भी यूज़ कर सकते हो। टाइम फ्रेम अगर आप देखोगे तो आप एक मिनट से लेके डेली तक ये सभी टाइम फ्रेम में एप्लीकेबल है। आपका जो ट्रेडिंग का स्टाइल रहेगा उस हिसाब से आप कॉम्बिनेशन कर सकते हो। तो यहाँ पे अभी सबसे पहले आपको डिसाइड करना है कि मार्केट में ट्रेंड कौन सा है। तो ट्रेंड कैलकुलेट करने का मैं आपको एक सिंपल तरीका बताता हूँ। ये ट्रेंड हम लोग कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि अभी मार्केट में कौन सा ट्रेंड चल रहा है। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि ये फाइव पीरियड जो है वो फाइव पीरियड वाला ईएमए अगर थर्टीन के ऊपर रहता है और थर्टीन वाला अगर ट्वेंटी वन के ऊपर रहता है तो हम लोग यहाँ पे बोलते हैं मार्केट में अप ट्रेंड है। सिंपली यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे ये जो ब्लू कलर का लाइन है, ये ब्लू कलर का लाइन यहाँ पे आपको बता रहा है फाइव पीरियड ई एम ए। ये जो रेड कलर का लाइन है, ये रेड कलर का लाइन आपको बता रहा है थर्टीन पीरियड ई एम ए। और ये जो ब्लैक कलर का लाइन है, ये ब्लैक कलर का लाइन आपको बता रहा है ट्वेंटी वन पीरियड ई एम ए। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये फाइव पीरियड का जो ई एम ए है वो तेरह पीरियड के ई एम ए से ऊपर है और ये जो तेरह पीरियड का ई एम ए है ये ट्वेंटी वन पीरियड के ऊपर से है। तो यहाँ पे हम लोग मार्केट में बोल सकते हैं कि अप ट्रेंड है। उसका वाइस वर्सा डाउन ट्रेंड में क्या होता है दोस्तों, डाउन ट्रेंड में मान लो कि फाइव पीरियड का ई एम ए जो है वो नीचे है थर्टीन पीरियड से और थर्टीन पीरियड का नीचे है ट्वेंटी वन पीरियड से, तो वहाँ पे हम लोग बोलते हैं कि मार्केट में डाउन ट्रेंड है। तो अभी यहाँ पे हम लोगों को सबसे पहली बात पता चल गई कि मार्केट में ट्रेंड कौन सा है। एक बार हम लोगों को ट्रेंड पता चल गया तो हम लोग क्या करेंगे, जब अप ट्रेंड वाला मार्केट रहेगा तो हम लोग यहाँ पे बाय का पोजीशन ले लेंगे और जब मार्केट डाउन ट्रेंड वाला रहेगा तो डाउन ट्रेंड वाले पोजीशन मार्केट में हम लोग सेल का पोजीशन ले लेंगे। अभी जैसे कि मैंने आपको बताया था, आपको क्या करना है, आपको ये सिर्फ ये मान लो कि ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ये सी पॉइंट है और ये डी पॉइंट है। तो यहाँ पे ये जो ए से लेके बी तक का रैली है, ये रैली हम लोगों को कैच करना है और सी से लेके डी तक का रैली हम लोगों को कैच करना है। और ये बी से लेके सी तक का जो मूवमेंट है इसको हम लोग रिट्रेसमेंट बोलते हैं। ये रिट्रेसमेंट जो आता है वो शॉर्ट टर्म में जो छोटे प्लेयर प्रॉफिट बुक करते हैं उनकी वजह से ये रिट्रेसमेंट आता है। तो ये रिट्रेसमेंट में हमें ट्रेड करने में कोई दिलचस्पी नहीं है। हम लोगों का जो इंटरेस्ट है, हम लोगों का इंटरेस्ट सिर्फ ये रैली कैच करने में है। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग ट्रेंड डिसाइड करेंगे। ट्रेंड डिसीजन का फॉर्मूला मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है। फिर उसके बाद क्या करेंगे, एग्जैक्टली हमें बाय कहाँ पे करना है, ये बाय का पॉइंट हम लोग फाइंड आउट करेंगे। तो ये बेसिक बातें अगर आपको समझ में आई रहेगी तो अभी मैं एग्जैक्टली बाय पॉइंट आपको बताता हूँ। तो बाय पॉइंट कैलकुलेट करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले ये जो मूविंग एवरेज का कॉम्बिनेशन है, ये मूविंग एवरेज के कॉम्बिनेशन से हम लोग ट्रेंड का पता करेंगे। और एग्जैक्टली जो बाय का डिसीजन लेना है हमें, तो बाय का डिसीजन के लिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग प्राइस एक्शन को यूज़ करेंगे। प्राइस एक्शन को किस तरीके से यूज़ करना है दोस्तों, ये मैं आपको सिंपल तरीके से बता देता हूँ। प्राइस एक्शन में अगर आप देखोगे तो प्राइस एक्शन में एनालिसिस के लिए वेरियस टाइप के टूल्स यूज़ किए जाते हैं। तो सबसे सिंप्लीफाइड टूल जो रहता है पहला, उसको बोलते हैं सपोर्ट और रेजिस्टेंस वाला टूल। फिर उसके बाद दूसरा जो टूल रहता है उसको बोलते हैं ट्रेंड लाइन। ट्रेंड लाइन थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है ड्रॉ करने के लिए, लेकिन बाय प्रैक्टिस आप इसको कर पाओगे। फिर तीसरा जो रहता है that is a chart pattern. Chart pattern भी ट्रेंड लाइन से थोड़ा ही डिफिकल्ट होता है क्योंकि वो ट्रेंड लाइन से ही बनता है। तो हम लोग क्या करेंगे, इनिशियल लेवल पे सिर्फ ये दो पॉइंट के ऊपर फोकस करेंगे कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस का और ट्रेंड लाइन का किस तरीके से यूज कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, आपको फाइंड आउट करना है कि मार्केट में अभी कौन सा ट्रेंड चालू है और फिर उसके बाद प्राइस एक्शन लेना है।
जैसे कि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको पता चल रहा था कि मार्केट में ये अप ट्रेंड का फेज़ है। अप ट्रेंड के बाद ये यहाँ पे आया है रिट्रेसमेंट का फेज़। ये रिट्रेसमेंट के फेज़ के बाद जब अप ट्रेंड दोबारा स्टार्ट होगा तो ये दोबारा अप ट्रेंड जब स्टार्ट होगा तब जाके हमें बाय करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, ये जो अप ट्रेंड का फेज़ है, ये अप ट्रेंड के फेज़ के ऊपर एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे और ये ट्रेंड लाइन का जो यहाँ पे ब्रेकआउट का पॉइंट है, ये ब्रेकआउट के पॉइंट के ऊपर हम लोग बाय करेंगे। तो ये आपका बाय का पॉइंट डिसीजन हो गया। फिर उसके बाद उसका स्टॉप लॉस जो रहेगा वो स्टॉप लॉस ये हॉरिजॉन्टल लाइन के नीचे रखेंगे। उसी तरीके से क्या करेंगे, फिर दोबारा जब मार्केट में ये रिट्रेसमेंट का फेज़ आएगा तो दोबारा ये रिट्रेसमेंट के फेज़ को हम लोग आइडेंटिफाई करेंगे। रिट्रेसमेंट के फेज़ में एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे और वो ट्रेंड लाइन का जब ब्रेकआउट पॉइंट आएगा तो ये ब्रेकआउट पॉइंट पर हम लोग बाय करेंगे। तो आपका जो बाय का पॉइंट रहेगा वो प्राइस एक्शन के हिसाब से जहाँ पे ब्रेकआउट मिलेगा वो ब्रेकआउट पॉइंट के ऊपर हम लोग बाय करेंगे। अगर आप ब्रेकआउट पॉइंट के ऊपर बाय करते हो तो यहाँ पे आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशो जो रहता है वो रिस्क रिवॉर्ड रेशो आपको बहुत बढ़िया मिलता है। तो ये हो गया आपका एंट्री का पॉइंट। लेकिन जब भी आप ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी डिफाइन करते हो दोस्तों, ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी में आपको दो पॉइंट इंपॉर्टेंट होते हैं। एक होता है एंट्री का पॉइंट और दूसरा होता है एग्जिट का पॉइंट। तो एग्जिट के पॉइंट में भी दोस्तों दो पॉइंट इंपॉर्टेंट होते हैं। पहला होता है स्टॉप लॉस का एग्जिट और दूसरा होता है प्रॉफिट बुकिंग का एग्जिट। प्रॉफिट बुकिंग में भी दो टाइप के प्रॉफिट बुकिंग होते हैं, एक होता है पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग और दूसरा होता है ट्रेलिंग स्टॉप। और फिर यहाँ पे अभी मैंने आपको एंट्री का पॉइंट बता दिया कि आपको कहाँ पे एंट्री लेना है। फिर उसके बाद मैंने आपको स्टॉप लॉस का पॉइंट बता दिया कि स्टॉप लॉस जो है आपको ट्रेंड लाइन के नीचे रखना है, तो इसमें आपका मिनिमम रिस्क हो जाएगा। फिर अभी जब हम लोग प्रॉफिट बुकिंग के बारे में जानते हैं तो सबसे पहले हम लोगों को जानना पड़ेगा पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग या कंप्लीट प्रॉफिट बुकिंग कहाँ पे करना है और ट्रेलिंग स्टॉप किस तरीके से यूज़ करना है। तो इसके लिए दोस्तों आपको मैं जो ट्रिक बताने जा रहा हूँ वो स्पेशल ट्रिक जब आप समझ में आ जाएगा तब जाके आपको पता चलेगा कि मार्केट में वो जो SECRET Trick है वो SECRET Trick का इस्तेमाल करके आप किस तरीके से ट्रेड कर सकते हो। तो यहाँ पे दोस्तों जब आप ट्रेंड में ट्रेंड का इस्तेमाल करते हो तो ट्रेंड में आपको समझना पड़ेगा कि वो ट्रेंड का पोटेंशियल कितना है। अभी ट्रेंड का पोटेंशियल मतलब ट्रेंड में दो टाइप के ट्रेंड होते हैं दोस्तों। ट्रेंड में सबसे पहला जो होता है वो एकदम स्ट्रॉन्ग ट्रेंड होता है, मार्केट कंटिन्यूसली वन साइडेड होता है, और दूसरा जो होता है वो थोड़ा वीक हो जाता है फिर ट्रेंड। तो अभी हमें अगर स्ट्रॉन्ग ट्रेंड को पकड़ना है तो स्ट्रॉन्ग ट्रेंड के साइन कौन से है, तो ये साइन समझने के लिए आपको कुछ ट्रिक समझने पड़ेंगे। जब आपको ये SECRET Trick पता चलेगा मूविंग एवरेजेस के बारे में तो फिर वो मूविंग एवरेजेस के ट्रिक का इस्तेमाल करके आप इजीली वो ट्रैक ट्रैक ट्रेंड को कैच कर सकते हो। तो पहला ट्रिक ये है कि आपको देखना है कि मूविंग एवरेजेस का स्लोप कैसा है।
एक बार जब आपको स्लोप पता चलेगा तो फिर आप इजीली कर पाओगे। फिर दूसरा जो पॉइंट आपको देखना है वो दूसरे पॉइंट में आपको देखना है कि मूविंग एवरेजेस का जो मल्टीपल कॉम्बिनेशन हम लोगों ने किया है वो मूविंग एवरेजेस में कितना डिफरेंस आ रहा है। ये डिफरेंस आपको पता चलेगा तो आपको पता चलेगा कि स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग ट्रेंड कितने टाइम रहने वाला है। और फिर सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट, जब प्रॉफिट बुक करना है तो प्रॉफिट बुक करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, जो कैंडल है वो कैंडल का एनालिसिस करके हम लोग प्रॉफिट बुक करेंगे। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ट्रिक नंबर वन के हिसाब से आपको स्लोप देखना है। तो यहाँ पे मैं एक सिंपली आपको स्लोप आइडेंटिफाई करने के लिए एक बताता हूँ। ये 90 डिग्री का मान लो कि हम लोगों ने एक एक्स और वाई एक्सिस ड्रॉ किया हुआ है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जितना ज़्यादा ज़्यादा स्लोप रहेगा उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग ट्रेंड है मार्केट में, ऐसा हम लोग बोल सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो है ये यहाँ पे हम लोग बोलते हैं कि एकदम स्ट्रॉन्ग ट्रेंड है। फिर उसके बाद ये ट्रेंड थोड़ा स्लोप अगर कम होता है तो आपका ट्रेंड का वीकनेस कम होता है। तो इस तरीके से आपको देखना है कि यहाँ पे हम लोग किस तरीके से काम कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको पता चल रहा है कि स्लोप बहुत ही बढ़िया है। तो ये बढ़िया स्लोप में अगर आप इंटर होते हो तो यहाँ पे आपकी पॉसिबिलिटी जो रहती है स्ट्रॉन्ग ट्रेंड को कैच करने की, ये स्ट्रॉन्ग ट्रेंड को कैच करने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। फिर उसके बाद आपको डिफरेंस देखना है कि डिफरेंस कितना है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जैसा जैसा डिफरेंस बढ़ता जा रहा है मूविंग एवरेजेस में, वैसा वैसा ट्रेंड ट्रेंड एकदम स्ट्रांग होता जा रहा है। जैसा जैसा ये मूविंग एवरेजेस का डिफरेंस बढ़ता जाता है दो मूविंग एवरेजेस के बीच में सब, वैसे वैसे आपका ट्रेंड का स्ट्रांगनेस जो है वो स्ट्रांगनेस बढ़ता जाता है। फिर उसके बाद ये जो कैंडल है, ये कैंडल कहाँ पे ओपन हो रहा है, कहाँ पे क्लोज हो रहा है, उसका जो बॉडी है, आगे अगर आप एक नॉर्मल कैंडल देखते हो तो नॉर्मल कैंडल में आपको पता चलेगा कि मान लो ये बुलिश कैंडल है तो बुलिश कैंडल में क्या हो जाता है, बुलिश कैंडल में ये आपका ओपन हो गया, ये आपका हाई हो गया, ये आपका लो हो गया और ये आपका क्लोज हो गया। तो ये मिडल का जो पार्ट है, ये मिडल के पार्ट को हम लोग बोलते हैं बॉडी, और ये नीचे का जो पार्ट है, ये नीचे के पार्ट को हम लोग बोलते हैं शैडो या वीक। तो आपको ये ख्याल रखना है कि बॉडी कहाँ पे आ रहा है। अगर ये बॉडी जो है ये फाइव ई एम ए के ऊपर आ रहा है तो इसका मतलब है कि मार्केट में बहुत ही स्ट्रॉन्ग ट्रेंड कंटिन्यू है। अगर आप इसका पिछला एनालिसिस भी करके देखोगे तो आपको पता चलेगा कि कैंडल का जो बॉडी है वो कैंडल का बॉडी जब तक फाइव ई एम ए के ऊपर ही क्लोज होता है तो इसका मतलब यह है कि मार्केट में ट्रेंड जो है वो ट्रेंड बहुत ही स्ट्रांग है। तो आप तब तक वो ट्रेंड में बने रह सकते हो। तो ये हो गया तीन ट्रिक। ये ट्रिक का अगर आप इस्तेमाल करते हो तो आपको बहुत बढ़िया से यहाँ पे मोमेंटम कैच हो जाएगा। फिर अभी नेक्स्ट पार्ट आता है कि आपको प्रॉफिट कहाँ पे बुक करना है। तो प्रॉफिट बुक करने के लिए दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि प्रॉफिट बुक करते समय, प्रॉफिट बुक करना एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्किल है। तो प्रॉफिट बुक करते समय आपको तीन बात का ख्याल रखना है। सबसे पहली बात जो है, सबसे पहले बात में आपको कभी भी कंप्लीट प्रॉफिट इनिशियली बुक नहीं करना है, आपको पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग का इस्तेमाल करना है।
फिर उसके बाद आपको ट्रेलिंग स्टॉप लगा देना है और जब ट्रेंड ही कम्प्लीटली चेंज हो जाएगा तब आपको कंप्लीट प्रॉफिट बुक करना है। तो इसके लिए मैं पहला ट्रिक आपको बताऊंगा, पार्शियल प्रॉफिट आपको कब बुक करना है। जब स्ट्रॉन्ग ट्रेंड के बाद ये जो है ये स्ट्रॉन्ग ट्रेंड जब कंटिन्यू रहता है और स्ट्रॉन्ग ट्रेंड के बाद जब पहला कैंडल जो फर्स्ट कैंडल आपका फाइव ई एम ए के अंदर क्लोज होता है तो यहाँ पे आप थर्टी परसेंट प्रॉफिट बुक कर लीजिए। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, फिर उसके बाद मान लो कि फाइव ई एम ए जो है वो फाइव ई एम ए अगर आपके थर्टीन ई एम ए को और ट्वेंटी वन ई एम ए को क्रॉस करता है तो वहाँ पे आपको कम्प्लीटली प्रॉफिट बुक करना है। कंप्लीट प्रॉफिट बुक करने का ये वाला टेक्निक है। और ट्रेलिंग स्टॉप आपको कहाँ पे लगाना है दोस्तों, तो ट्रेलिंग स्टॉप सिंपली आपको जब ये फाइव ये थर्टीन ई एम ए जो है ये थर्टीन ई एम ए जब ट्वेंटी वन ई एम ए को क्रॉस करेगा तब आपको वहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लगाना है। तो ये हो गया ट्रेलिंग स्टॉप का मेथड। तो यहाँ पे अभी मैंने आपको पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग का मेथड बता दिया, ट्रेलिंग स्टॉप का मेथड बता दिया, कंप्लीट प्रॉफिट बुक करने का मेथड बता दिया। तो जो ट्रिक मैंने अभी आपको बताए हुए हैं ये ट्रिक को अगर आप फॉलो करते हो तो इजीली आप ये सब momentum one sided move easily catch कर सकते हो। तो यहाँ पे जिस तरीके का टेक्निक मैंने बताया वो टेक्निक को फॉलो करके आप एक अच्छे से प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हो। यहाँ पे अपना एक टेलीग्राम का चैनल है प्रोफेशनल ट्रेडर Nayan Pokharkar के नाम से। यहाँ पे पच्चीस हज़ार से भी ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं। यहाँ पे मैं फ्री में Tips देता हूँ। यहाँ पे जो भी Tips मिलते हैं कम्प्लीटली फ्री में मिलते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे डीसीबी बैंक का सिग्नल दिया था, मैंने यहाँ पे सेल का प्राइस बता दिया था, स्टॉप लॉस का प्राइस बता दिया था और जैसे ही हम लोगों ने सेल किया कम्प्लीटली वन साइडेड मूव हम लोगों ने कैच किया। यहाँ पे बीच बीच में प्रॉफिट कब बुक करना है ये भी मैं बता देता हूँ। और यहाँ पे हमें जो रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो मिला हुआ है वो वन एस टू फाइव का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मिला हुआ है। और ये जो इस फ्री में मैं सिग्नल देता हूँ वो फ्री में सिग्नल के ऊपर मैं खुद भी ट्रेड करता हूँ। यहाँ पे मैंने एक्सचेंज एग्जीक्यूशन ऑर्डर नंबर और एग्जीक्यूटेड स्टेटस के साथ आपको दिखाया हुआ है। ये कम्प्लीटली फ्री चैनल है। अगर आपको ये ज्वाइन करना है तो इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन के बॉक्स में दिया हुआ है, आप वो लिंक के ऊपर क्लिक करके इसको ज्वाइन कर सकते हो। फिर उसके बाद अगर आपको एजुकेशनल वीडियोस देखने हैं तो ये अपना YOUTUBE का चैनल है Nayan Pokharkar प्रोफेशनल ट्रेडर के नाम से। ये YOUTUBE के चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए, तो जैसे ही मैं ये नया कोई एजुकेशनल वीडियो लॉन्च करता हूँ तो सबसे पहले आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इसको लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और ये Telegram Channel को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। Thank you very much.